आज की जो वीडियो है आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ गैस चूल्हे के बर्नर को किस तरह से साफ़ किया जाए। बहुत ही आसान तरीका है, चलिए देख लेते हैं किस तरह से हम इसकी सफाई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक gas burner लिया है, आप देख सकते हैं ये काफ़ी ज़्यादा काला हो चुका है और इसके कुछ जो होल है वो भी बंद हो चुके हैं। तो जो मेरा गैस चूल्हा है काफ़ी पुराना है, तो उसमें इस तरह के बर्नर लगे हुए हैं। तो इनके आज मैं आपको सफाई करना बताऊंगी कि किस तरह से हम इसके होल जो है पूरी तरह से क्लीन कर सकते हैं और बिल्कुल चमका सकते हैं इसको। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक बर्तन लिया है और बर्तन के अंदर हम ये बर्नर डाल देते हैं और अब हम इसके ऊपर डालेंगे गर्म पानी। हमें यहाँ पर पानी बहुत ही अच्छे से गर्म चाहिए और पानी इतना डालना है कि जो ये gas burner है अच्छे से डूब जाए। देखिए दोस्तों, बहुत ही आसान तरीका है gas burner साफ़ करने का, बिना फिजूल खर्ची के और बिना ज़्यादा मेहनत के बहुत ही आसानी से हम gas burner को बिल्कुल साफ़ कर सकते हैं। तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ आधा नींबू का रस। और अब हम इसमें डालेंगे एक बहुत ही ख़ास चीज़ जिससे जो हमारा gas burner है बहुत ही अच्छे से साफ़ होगा। मैंने यहाँ पर इनो फ्रूट सॉल्ट लिया है जो सभी के घरों में होता है। तो इसके अंदर हम इसे डाल देते हैं। आप देखेंगे डालते से ही इसके अंदर कितने सारे बबल्स आ रहे हैं। तो बबल्स जैसे ही ख़त्म होते हैं थोड़ा सा हम यहाँ पर और डालेंगे। इस तरह से हम इसे दो से तीन बार डालेंगे। यहाँ पर मैंने एक छोटा वाला पाउच लिया है। तो जो इनो होता है वो बहुत ही काम की चीज़ है, कुकिंग में और क्लीनिंग में दोनों में बहुत ही काम में आता है। तो यहाँ पर देखिए पूरा एक पाउच इनो मैंने डाला है। और अब हम क्या करेंगे, इसे इसी तरह से छोड़ देंगे। कम से कम इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ेंगे। तो मैं इसे कवर कर देती हूँ और साइड में रख देते हैं और पंद्रह बीस मिनट बाद हम इसे चेक करेंगे कि हमारा जो ये बर्नर है किस तरह से साफ़ हुआ है। तो बीस मिनट हो चुके हैं। तो अब हम इस बर्नर को बाहर निकाल लेते हैं। अब ये जो पानी है ये भी पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। तो आप देखेंगे इसकी थोड़ी गंदगी तो साफ़ हो चुकी है, लेकिन हम इसे एक बार थोड़ा सा स्क्रब करेंगे। तो मैंने यहाँ पर बर्तन मांजने वाला लिक्विड लिया है, आप चाहे तो यहाँ पर सर्फ का भी यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह से जो स्क्रब पैड होते हैं इसकी सहायता से हम इसे हल्का सा रगड़ेंगे। बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा आप इसे इस तरह से रगड़ेंगे तो ये एकदम से क्लीन होने लगेगा। तो फ्रेंड्स, कई बार दूध या चाय बनाते समय दूध उफन के गैस पे आ जाता है या चाय उफन जाती है, या फिर खाना पकाते समय खाना भी कई बार नीचे गिर जाता है। इससे भी इसके जितने भी होल होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं और जो आँच है वो ठीक से लग नहीं पाती है और बर्तन भी उससे हमारे काले होने लगते हैं। तो कुछ कुछ दिनों में हमें इस तरह से इनकी सफाई करते रहना चाहिए। वैसे तो मैं पंद्रह से बीस दिन में बर्नर को साफ़ करती रहती हूँ, लेकिन अब की बार मुझे काफ़ी समय हो गया था और दिवाली की सफाई चल ही रही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ मैं ये वीडियो को शेयर करूँ।
तो देखिए, यहाँ पर मैंने इसे कुछ देर इस तरह से थोड़ा सा रगड़ लिया है और अब मैं इसे किसी बर्तन के अंदर डाल देती हूँ और इसके अंदर हम डालेंगे पानी ताकि अच्छे से क्लीन हो जाए। तो पानी डालते से ही आप देखेंगे ये कितना चमकने लगा है, पहले कितना काला था। ये देखिए इस तरह से। तो आप चाहें तो इसे नल के नीचे अच्छे से धो लीजिए या फिर दो से तीन पानी से इसे अच्छे से साफ़ कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसे इस तरह से थोड़ा सा मसलते हुए अच्छे से साफ़ कर लिया है और आप देखेंगे इसकी जो चमक है फिर से वैसी ही हो चुकी है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा पानी और डाल देती हूँ ताकि ये अच्छे से साफ़ हो जाए। तो बहुत ही आसान तरीका मैंने आपके साथ शेयर किया है और जो हमने नींबू और इनो डाला है वो तो सभी के घरों में होता है। और अब हम इसे इस तरह से एक सूखे कपड़े से पोंछ लेते हैं। देखिए, आप चाहें तो इसे कुछ देर के लिए पंखे की हवा में रख दीजिए या धूप में रख दीजिए ताकि इसमें जितना भी पानी है वो अच्छे से सूख जाए। उसके बाद ही हम इसे गैस चूल्हे के ऊपर फिट करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसके जितने भी होल बंद थे वो भी पूरी तरह से खुल चुके हैं। देखिए, तो आज का ये तरीका आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए और वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर से कीजिए।